कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात मेहनत करके तै की हैं। आगे भी हमारा रास्ता, हमारे स्रम और सहयोग से ही मजबुत होगा। हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे। हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं, अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं। हमने जो टेक्नोलोजी प्लेटफॉर्म बनाया है, कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। अनेग देशों ने भारत के इस प्लेटफॉर्म को इस्तिमाल करने में रूची भी दिखाई हैं। हम सब देख रहे हैं कि वैक्षिन की एक एक डोज कितनी महत्वपूर्ण है। हर डोज से एक जिंदगी जुड़ी हुई है। केंद्र सरकार ने ये व्यवस्ता भी बनाई हैं कि हर राज को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोज मिलने वाली है। मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाद और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है। वैक्सिन की उपलब्दता के अनुसार पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लगती रहे। देश के हर नागरीक तक हम पहुँच सके। ये हर सरकार, हर जनप्रतिनिदी, हर प्रसासन की सामुहिक जिम्मेदारी है। झाल